अभी मैं आप लोगों को angel one pe दिखाता हूँ जल्दी से कि stop loss kese lgaye जाता है। अभी जस्ट मैंने बस आप लोगों को stop loss लगाने के लिए एक पोजीशन खरीदा है, ठीक है। तो इसको मैंने खरीदा कितने पे, दो सौ रुपया पे। अब इसमें अगर मैं stop loss लगाना चाहता हूँ कितने रुपये का, बीस पॉइंट का, ठीक है। तो मैं इसमें stop loss लगाऊंगा एक सौ अस्सी रुपये का। तो इस पर क्लिक करने का, नीचे आपको दिख रहा है stop loss, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। लॉट सही है। अब मैं इसमें अगर वन हंड्रेड एटी रुपीज़ का stop loss लगाना चाहता हूँ तो जो प्राइस है ना यहाँ पे दो आपको एक प्राइस दिखेगा और एक ट्रिगर प्राइस दिखेगा। तो प्राइस पे आपको कितना लिखना है, मान लो एक सौ अस्सी का stop loss लगाना चाहता हूँ तो मैं ट्रिगर प्राइस पे लिखूँगा वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन, ठीक है। सॉरी, प्राइस में लिखूँगा वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन और ट्रिगर प्राइस पे लिखूँगा वन हंड्रेड एटी रुपीज़, ठीक है। इस पे वन हंड्रेड एटी लिखना है और ट्रिगर प्राइस पे वन हंड्रेड सेवेंटी नाइन लिखना है और सेल कर देना और कंफर्म कर देना है। ऑर्डर सबमिट, यहाँ पे stop loss लग गया। अब जैसे ये वन हंड्रेड एटी पे आएगा ये ऑर्डर मेरा एग्जीक्यूट हो जाएगा अपने आप।